इंपर दिहास जिले में एक बार फिर से तेज रफ़तार गाड़ियों का कहर देखने को मिला तेज रफ़तार के कहर ने एक और की चान ले ली गुसाई ग्रामिडों ने ट्रक को भी आग के हवाले कर दिया और जम कर हंगामा काड़ा सूचना पर भारे पुलिस बल और फायब ब्रिगर की गाड़ियों के साथ मौके पहुझे पुलिस आलादिकारियों ने परचुनों को समझा बुझा कर हंगामा शांत कराया वही फाय ब्रिगेड ने कड़ी मुश्रकत के बार डंफर के हाग बुझाने में कामयावी हासिल की है लेकिन तब तक ट्रुक चल कर पूरी तरीके से खाक हो चुगा था पुलिस ने शो को पोस्माटम के लिए भेशते हुए मामले में परजुन की तहरीर पर मुकदमा पंचुकरित करक कारवाय शुरूगी मामला है जल्पत कानपूर दिहाद के रूरा थाना शेत के नटपुरा गाउं का जहां पर एक तेज रफतार डंपर ने बाइक सवार को रौद दिया हास्य में बाइक सवार के मौके पर ही दर्दनाग पहुत हो गई इसकी सुचना पर मौके पर पहुंचे परजनों में जहां कोहरा मजगया वही ग्रामिडों ने आकरोश में आकर डंपर को आके हवाले किया दरसल नटपुरा गाउं के रहने वाले दीपू किसी काम से तिगाई गय थे वापस आते समय गाउं के बाहरी 30 रफ्तार अनियंतिक डंपर ने दीपू को बाई को सोड़ दाटक कर मार दी जिससे दीपू सड़क पर गिर गया इस दोरान डंपर चालक ने दीपू को रोतते हुए आगे भागने की कोशिश की लेकिन वह मजूद रहगिरों ने घेर लिया लेकिन डंपर चालक भागने में कामयाब रहा दीपू की मौत की सूचना जैसे है उसके गाउं पहुँची तो परजनों में कोहरा मच गया ग्रामिडों का हुजूम सा लगया घुसाय ग्रामिडों ने डंपर को आग के हवाली किया यहां से की सूचना और डंपर में आग लगने की सूचना पर पुलिस अलाधिकारी भारी बल को साथ पूंची साथी फाया ब्रिगेट की टीम भी मौके पर पहुँची खड़ी मश्रकत के बाद फाया ब्रिगेट की टीम ने डंपर की आग पर काबू पाया लेकिन तब तक डंपर चल चुका था पुलिस अधिकारियों ने परचनों को समझा बुझा कर हंगामा श्रांत कराया साथी मुर्टक की टीम को पोस्ट मॉटम के लिए भेचते हुए कारवाय शिडू कर दे गई है अधन न को दोन लावन जाए न चाहा लाए न जो कर दोन लावन भाहिन आ रहे ने जो मंदेन लोड गया जन लावाय और चला दि रहे हो यह काईसे हुआ है तरूरा थाना चेट के नटपरवा गाउं में एक सिडेंट हुआ है क्या मामला है यह थाना रूराइस ते तिगाई रोशनपुर बार पर एक ट्रक के अन्यंतरी तरीके करने से चलने से एक मोटरसाइकल सवार उसके नीचे आगे जिसके कारण उसकी मौके मुष्टी हो गई है और अम्रतक के शब को पोस्पाटम के लिए ग्रिम कारवाई के लिए जिला स्पताल में शुआ दिया पलजुनों ने कई घंटे तक सव को ओठने नहीं दिया इस पर क् गटना को लेके परिजन जो है थोड़े भावक थे थोड़े आकरोशित थे तो उसी में लोगों के द्वारा जो वहाँ न जो ट्रक है उसमें आग लगा दी गई थी मौके पर फायर बिगेट की गाड़ी ने पहुंसके उसको नियंत्री कर लिया और फोर्स मौके पर मौके है तिलाल जो परिजन है उन्हें समझा हुजा दिया गया है वो पुलिस को सहीयोग कर रहा है को अपरेट कर रहा है और आगे जो भी विधिक कारवाई है को की जाएगे आप लोगों बरे रपोर्ट तेजस खबर